हेलो भाई, नमस्कार, राम राम, क्या हाल चाल? बढ़िया। आज आप लोगों के साथ एक रिक्वेस्ट या एक गुजारिश आपसे करने के लिए आया हूँ मैं। भाई हमारे जो टीजीटी की भर्ती थी, ठीक है, टीजीटी की जो एचएसएससी ने टीजीटी की भर्ती निकाली थी, सात हज़ार चार सौ इकहत्तर भर्ती निकाली थी। पिछले साल इनका पेपर हुआ था, सब कुछ हो गया था, पेपर भी बच्चों ने दे दिया था, बिल्कुल सारी चीज़ें समय अनुसार हुई थी। लेकिन अभी इनका कोई रिजल्ट और JOINING के ऊपर कोई बात नहीं हो रही। लगभग एक साल हो गया है इन भर्तियों को पेपर हुए, इसके बाद ना ही तो कोई रिजल्ट की बात हो रही है, ना ही कोई JOINING की बात हो रही है। हालांकि इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें एक रिपोर्ट के मुताबिक लगभग आपके अट्ठाईस हजार टीचर्स की अभी और रिक्वायरमेंट है। भर्ती ये भी करनी चाहिए, लेकिन जो इन्होंने पहले से ही अनाउंस कर रखी है वो भर्ती भी पूरी नहीं हो रही है। तो इसके लिए सभी बच्चों ने एचएसएससी का जो ऑफिस है पंचकुला में, वहां पर धरना प्रदर्शन करने की प्लानिंग की है, योजना की है कि हम लोग बारह फरवरी को, यानी कि कल सुबह ग्यारह बजे सारे कैंडिडेट जो भी टीजीटी के क्वालिफाई कैंडिडेट है जिन्होंने पेपर दे रखा है, वो वहां पर जाएंगे और आवाज उठाएंगे कि भाई माननीय खट्टर सरकार साहब, हमारा जो रिजल्ट है वो दो, JOINING दो, और ताकि हम भी, अब बच्चे देखिए बहुत सारे लोग थे उस समय पहले, कोई अपना प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहा था, कोई कहीं पढ़ा रहा था, सारा सब कुछ काम धंधा छोड़ छाड़ के बेचारे अपना, आपको पता है टीचिंग के अंदर जो लोग होते हैं वो सारे अपने वेल सेटल्स, अपने काम धंधे लगे होते हैं, बाल बच्चों वाले होते हैं, तो उनकी जो आजीविका का साधन था वो भी उनका जो हो गया एक तरह से मान लो छूट गया। दूसरा, अब सरकार भी इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले रही है कि एटलीस्ट उन्हें पता चल जाए, रिजल्ट आ जाए कि भाई हमारा होगा कि नहीं होगा, और होगा तो फिर जल्दी से ज्वाइन करवाओ। वैकेंसी निकालने का मतलब ये थोड़ी होता है कि आप इतने इतने दिनों तक इसको लटका के रखेंगे। तो इन्हीं सब मुद्दों के लिए सरकार का या डिपार्टमेंट का, एचएसएससी का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करवाने के लिए कल बच्चे ग्यारह बजे पंचकुला जा रहे हैं धरना ऑफिस पर। तो आप सभी से भी रिक्वेस्ट है कि आप भी पहुंचिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।